मित्रों नमस्कार, आपने अपना रिजल्ट सभी ने चेक कर लिया है। बात कर रहा हूं मैं कक्षा 10वीं और 12वीं वाले उन सभी विद्यार्थियों की जिन्होंने अपना रिजल्ट ऑनलाइन जो आया है उसको चेक कर लिया है। साथियों ये मानकर चलिएगा, ये ब्रेकिंग न्यूज़ है। यदि मार्कशीट में लिखा है हेज, उसके बाद में FLDTH लिखा है और उसके बाद लिखा है FLDPR लिखा है और क्या लिखा है SUPTH लिखा है, इसका मतलब क्या है इस वीडियो में समझ लो, धोखा मत खाना। क्योंकि दोस्तों ये वीडियो जो बनाया जा रहा है, कहीं कमेंट आ रहे थे, पूछा जा रहा था इसका मतलब क्या होता है सर, क्या हमारे एग्ज़ाम वापस होंगे, क्या हम फेल हो गए हैं। तो आप बिल्कुल भी चिंता ना करें, पूरा इस वीडियो में मैं क्लियर करूंगा। बस वीडियो को पूरा अवश्य देखिएगा। और जिन भी हमारे साथियों के जो भी मैंने यहाँ पर बताया है और एक और लिखा है आपकी मार्कशीट में DISTN लिखा है, इतना ये भी लिखा है, तो ये भी इसको भी समझ लीजिएगा। पूरी डिटेल के साथ आपको जानकारी मिलने वाली है। चलिए तो हम बात करने वाले हैं, सावधान हो जाइए सभी, देनी पड़ सकती है दोबारा परीक्षा। जिनको समझ में नहीं आया कमेंट करके बता दीजिएगा, जिनको आ गया है वो इस वीडियो को पूरा देख लीजिएगा। जल्दी से एक बार सभी मित्र अपने सभी साथियों को इस वीडियो को शेयर कर देंगे। और इसी प्रकार आगे भी अपडेट पाना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बटन को ऑल पर कर लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं बिना देर किए। ये मार्कशीट आप देख सकते हैं स्क्रीन पर आपकी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये लिखा है SUPTH। तो साथियों इसका मतलब होता है कि सप्ली आई है, ठीक है। यदि आपकी मार्कशीट में लिखा है सप्ली आई है, ठीक है, तो एक तो ये क्लियर हो चुका है। किसी के भी यदि ये लिखा है तो वहाँ पर आपके सप्ली आई है। और देखिए यहाँ पर लिखा है हेज, हेज का मतलब होता है कि आपकी जो परीक्षा हुई है वो बेस्ट ऑफ फाइव पद्धति के माध्यम से हुई है, मतलब टोटल आपके छः पेपर हुए हैं, मतलब 600 पूर्णांक कितने 600, लेकिन उसमें से एक विषय को उसमें हटा दिया गया है, पाँच विषय के नंबर आपके मतलब पूर्णांक आपके हैं 500, 500 ही आपके जुड़ेंगे। और जिस विषय में आपके सबसे कम नंबर आए हैं उस विषय को इसमें से हटा दिया जाएगा। जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं गणित में सबसे कम नंबर है तो इस विषय को हटा दिया गया है। तो दो क्लियर हो चुका है। अब हम देखेंगे, अब बताने वाला हूँ मैं आपको आ, चलिए यहीं बता देता हूँ, यहाँ पर समझिएगा। अब मैंने आपको हेज के बारे में बता दिया है और सप्ली के बारे में बता दिया। यदि ये दोनों आपके विषय, आपके परीक्षा की जो मार्कशीट है उस मार्कशीट में आ रहा है तो ये दोनों क्लियर हो चुका है। अब हम बात करेंगे FLDTH। इसका मतलब होता है दोस्तों कि फेल्ड, फेल्ड किस में, टी एच मतलब थ्योरी, थ्योरी मतलब जो आपका अस्सी नंबर का पेपर आया है, आया था, उसमें आप क्या हो गए हैं, फेल हो गए हैं, मतलब थ्योरी में आप फेल हो गए हैं। उसके बाद यदि आपकी जो मार्कशीट है उसमें आ रहा है F L, FLDPR, मतलब आप फेल हो चुके हैं किसमें, प्रैक्टिकल में। साथियों किसमें फेल हुए हैं आप, प्रैक्टिकल में फेल हो गए हैं। तो ये सभी का मतलब मैंने आपको बता दिया है। और हमारे बहुत सारे दोस्तों के अधिकतर जो स्टूडेंट हैं उनके सभी जगह लिखा है DISTN, मतलब डिस्टेंट। डिस्टेंट मतलब आपने उस विषय में अच्छे अंक प्राप्त किए हैं, 75 प्लस अंक आपने प्राप्त किए। यदि आपके 75 भी अंक है तो आपको डिस्टेंट उसमें मिला है, मतलब आपने उस विषय में अच्छे अंक प्राप्त किए हैं। तो दोस्तों ये बड़ी अपडेट थी, हमारे बहुत सारे दोस्तों को समझ में नहीं आ रहा था कि इनका मतलब क्या है, तो मैंने आपको बता दिया है। ये सप्ली वाला है, ये आपका प्रैक्टिकल में फेल है आप, ये थ्योरी में फेल का है, और ये जो हेज है मतलब आपके 5 विषय ही काउंट हुए हैं, मतलब जुड़े हैं। ठीक है, तो ये क्लियर मैंने एक एक बात को कर दिया है। फिर भी यदि आपका कोई सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, और जो भी सवाल आपके होंगे उनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में दे दिए जाएंगे। वीडियो पसंद आया हो तो एक छोटा सा लाइक कर दीजिएगा और प्यारा सा कमेंट करके बताइएगा, और अपने सभी दोस्तों को इस वीडियो को आप शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद, मिलते हैं हम अगले वीडियो में। God bless you all.